Hello friends, welcome to cook with Pragati Vishwa और मैं हूँ Pragati Vishwa. तो चलिए देखते हैं क्या है खास आज के वीडियो में। इमली की खट्टी मीठी चटनी तो आपने बहुत बार खाई होगी, लेकिन आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कच्चे आम की एक यूनिक रेसिपी, जो कि है कच्चे आम की खट्टी मीठी चटपटी मसालेदार चटनी, जो इतनी मज़ेदार होती है कि आपको खाकर मज़ा आ जाएगा। तो देर किस बात की है, करते हैं शुरू से शुरू। रेसिपी की शुरुआत करने के लिए हमें चाहिए कच्चे आम। तो ये है करीब आधा किलो कच्चे आम, जिन्हें हम सबसे पहले अच्छी तरह से धो लेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे से छील लेंगे और इसका पतला पतला छिलका निकाल लेंगे। इसके बाद हम इस आम को रफली कट कर लेंगे। इस रेसिपी में हमें गुठली की ज़रूरत नहीं है तो हम गुठली को फेंक देंगे, लेकिन इस रेसिपी में याद रखिएगा कि आपके आम कच्चे और ठोस होने चाहिए। आप देख सकते हैं कि हमने सारे आम अच्छी तरह से कट कर लिए हैं। तो अब हम प्रेशर कुकर में डालेंगे एक कप पानी और दो से तीन सीटी लगाकर इसे अच्छी तरह से उबाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने आम के पीसेस को उबाल लिया है और ये एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। क्योंकि ये काफ़ी गर्म है तो हम इन्हें ठंडा करेंगे और फिर बढ़ेंगे अगले स्टेप। तो इस स्टेप में हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार, इसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे आम के सारे पीसेस को और इसे उतना महीन ग्राइंड कर लेंगे जितना हम कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि आपकी बहुत ही अच्छी सी प्यूरी बन के तैयार हो जाएगी। इसके बाद हम एक बाउल पर रखेंगे इस तरह की बड़ी सी स्टील की चलनी और इसमें हम इस प्यूरी को अच्छी तरह से छान लेंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि इसमें जितने भी फाइबर्स हैं या फिर कोई पीसेस होंगे वो ऊपर रह जाएंगे और हमारे पास एकदम फाइन प्यूरी बच जाएगी और ये जो ऊपर का पोर्शन है ना चलनी के, इसे हम फेंक देंगे। तो हमारी प्यूरी रेडी है। अगले स्टेप के लिए गैस पर एक भारी तले की कढ़ाई या पैन को रख के इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून ऑयल। साथ ही इसमें जाएगा एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। आप चाहें तो अदरक को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, लेकिन अदरक को डालिएगा ज़रूर। अगर आपके पास अदरक ना हो तो आप ड्राई जिंजर पाउडर यानी कि सोंठ पाउडर भी डाल सकते हैं, क्योंकि इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इस रेसिपी में। तो इसे कुछ देर के लिए पका लेंगे। उसके बाद डालेंगे आधा छोटा चम्मच हींग। हींग से भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो इसे मिस मत कीजिएगा। इसके बाद इसमें डालेंगे हमारी प्यूरी जो हमने पहले से ही छान रखी है। इसके बाद इसे मिठास देने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं एक कप गुड़। गुड़ को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। ऐसा करने से गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाता है। वैसे अगर आप चाहें तो इसे ऐसे भी डाल सकते हैं। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे चीनी चार से पाँच टेबलस्पून। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाएंगे तब तक जब तक कि हमारा गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट नहीं हो जाता। इस स्टेज पर इसे लगातार ज़रूर चलाइएगा, अदरवाइज़ ये जल सकता है। वैसे इस रेसिपी को आप चाहें तो सिर्फ गुड़ के साथ या सिर्फ चीनी के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन अगर दोनों चीज़ें डालते हैं तो टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो आप देखेंगे कि कुछ ही देर में आपका गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा।
तो बस इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे कुछ किशमिश। तो ये है करीब दो टेबलस्पून किशमिश जो मैंने डाली है। किशमिश से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, तो उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम को हम करेंगे लो टू मीडियम पर और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे करीब 10 मिनट के लिए। लेकिन हाँ, एक बात का ध्यान रखिएगा कि जब आप इसे पकाएं तो बीच-बीच में इसे हल्का-हल्का चलाते रहें, अदरवाइज कई बार ये नीचे से जल जाता है, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो आप देख सकते हैं 10 मिनट हो चुके हैं, हमारी चटनी थोड़ी सी चेंज हो चुकी है कलर में और साथ ही ये थोड़ी गाढ़ी होना स्टार्ट हो चुकी है। तो बस अब इसे फ्लेवर देने के लिए डालेंगे कुछ मसाले। सबसे पहले डालेंगे आधा छोटा चम्मच काला नमक, थोड़ा सा सफ़ेद नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक टेबलस्पून ताज़ा भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च डाल रही हूँ मैं घर की कुटी हुई, और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, एक बहुत ही अच्छे कलर के लिए। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च ना हो तो जो भी लाल मिर्च हो वो डाल सकते हैं। साथ ही डालेंगे आधा छोटा चम्मच हम गरम मसाला और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके कुछ देर के लिए पका लेंगे। आप देखेंगे कि इसका कलर बहुत ही अच्छा हो जाता है मसाले डालने के बाद और साथ ही मसाले भी अच्छे से पक जाते हैं। अब हम इसमें डालेंगे खरबूजे के बीज और इसे भी हम मिक्स करके कुछ देर के लिए पका लेंगे। आप देखेंगे कि आपकी जो सोंठ या चटनी है वो गाढ़ी होनी स्टार्ट हो चुकी है। मेरे हिसाब से ये परफेक्ट है, तो गैस को मैं ऑफ कर दूंगी और इसे चेक करूंगी करीब एक से दो घंटे बाद जब ये पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी, क्योंकि ठंडे होने के बाद ये जो चटनी या सॉस है ये काफ़ी गाढ़ी हो जाती है। तो चलिए चेक करते हैं इसे पूरी तरह से ठंडा होने के बाद। तो हमारी मीठी चटनी बिल्कुल ठंडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं ये पहले से काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि इसकी कंसिस्टेंसी में काफ़ी अंतर आया है। आप इसे अपने हिसाब से थोड़ा और गाढ़ा भी रख सकते हैं अगर आप चाहें तो। वैसे ये मेरे हिसाब से एकदम परफेक्ट है। आप देख सकते हैं पास से कि ये कुछ ऐसी दिखाई दे रही है। तो हमारी मीठी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे आप किसी एयर टाइट कंटेनर में या बॉटल में डालकर स्टोर कर सकते हैं। फ्रिज में ये छः से आठ महीने तक आराम से स्टोर की जा सकती है। वैसे फ्रिज में रखने के बाद ये थोड़ी सी और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, तो अगर कभी ऐसा हो कि फ्रिज में रखने के बाद आपको लगे कि ये और ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है तो टेंशन मत लीजिएगा। जितनी क्वांटिटी आपको चाहिए उतनी आप बाहर निकालिए, थोड़ा सा पानी मिलाइए नॉर्मल और उतनी पतली कर लीजिए जितनी पतली आपको चाहिए। तो इस तरह से आपकी कंसिस्टेंसी भी परफेक्ट रहेगी और चटनी की स्टोरेज में भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस यूनिक और टेस्टी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।